मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कल भोपाल स्थित रविंद्र भवन में आयोजित मध्यप्रदेश स्थापना दिवस समारोह में सहभागिता कर इस पावन अवसर की प्रदेशवासियों को बधाई दी और प्रगति पथ पर सतत अग्रसर हमारे मध्यप्रदेश की विकास यात्रा के साथ विकसित मध्य प्रदेश की भविष्य की कार्य योजनाओं को लेकर विचार साझा किए। मुख्यमंत्री ने कहा है कि आम नागरिकों के कल्याण में राज्यों की सीमा बाधा नहीं बनना चाहिए। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का भी यही संकल्प है। उन्होंने प्रधानमंत्री के संकल्प को पूरा करने के लिए महत्वपूर्ण केनबेतवा नदी जोड़ो परियोजना और पार्वती कालीसिंध चंबल लिंक परियोजना के लिए समाधान का मार्ग प्रशस्त किया।
प्रदेश का स्थापना दिवस, राज्योत्सव और उसी के साथ साथ दीपोत्सव, दीपावली की हार्दिक हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं।
अंतर्राज्यीय केनबेतवा नदी जोड़ो परियोजना भारत की प्रथम नदी जोड़ो परियोजना है।
इस कार्यक्रम में यशस्वी सांसद मान्यवर डी शर्मा जी, हमारे अपने बीच राज्य के मंत्री खेल एवं सहकारिता श्रीमान विश्वास सारंग जी, राज्य के मंत्री बहन पुष्पा गौड़ जी, हमारे यहाँ के गोवर्धन पूजा के पूरे अभियान के संरक्षक और लगातार अभियान चला रहे पशुपालन मंत्री श्रीमान लखन पटेल जी, इस अवसर पर यशस्वी विधायक पूर्व प्रोटेम स्पीकर श्रीमान रामेश्वर शर्मा जी, माननीय विधायक बेरसिया माननीय विष्णु शर्मा जी, हमारे माननीय सांसद और पूर्व महापौर श्रीमान आलोक शर्मा जी।
मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि मध्य प्रदेश और राजस्थान के मध्य 20 वर्ष से पार्वती चंबल कालीसिंध परियोजना की स्वीकृति के लंबित मामलों में अब स्वीकृति हो गई है। केंद्र सरकार द्वारा दी गई इन मंजूरियों से प्रदेश के बड़े अंचल में विकास की गति तीव्र हो जाएगी। प्रधानमंत्री श्री मोदी के तीव्र विकास का संकल्प पूरा करने में मध्यप्रदेश सरकार कोई कसर नहीं छोड़ेंगी। केनबेतवा परियोजना से बुंदेलखंड में सिंचाई और पानी की सुविधा व्यापक स्तर पर नागरिकों और किसानों को मिलेगी। यह परियोजना एक इतिहास रचने का कार्य करेगी। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव आज रविंद्र सभागम में मध्य प्रदेश के उनहत्तरवें स्थापना दिवस समारोह को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि स्थापना वर्ष 1956 से लेकर अब तक एक लंबी यात्रा तय हुई है। इस वर्ष राज्योत्सव और दीपोत्सव एक साथ आए हैं।
पूरे मंच के लिए बजाओ ताली तो जोरदार बजाओ, रह रह के नहीं बजना चाहिए, पूरे मंच के लिए।
प्रदेश में चार दिन का स्थापना दिवस समारोह और पांच दिन का दीपोत्सव हो रहा है।
क्या महापौर और क्या सभापति और हमारे भाजपा के अध्यक्ष, एक बार पूरे मंच के लिए जोरदार तालियां।
मध्य प्रदेश इस मामले में सौभाग्यशाली है कि यह मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने चित्रकूट में सर्वाधिक समय व्यतीत किया।
और ताली उस बात के लिए भी जो ये कार्यक्रम के लिए निमित्त हम सब इकट्ठे हुए।
भगवान श्री कृष्ण ने भी मध्य प्रदेश की धरती पर उज्जैन आकर शिक्षा ग्रहण की।
आज का स्थापना दिवस का ये आयोजन जिनकी आवाज से, जिनके बैंड की ध्वनि से एक मुकाम तक पहुंचाएगा श्रीमान अंकित तिवारी जी।
मध्य प्रदेश पर प्रकृति का भी वरदान है। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि हिमालय से गंगा के उद्गम और अन्य नदियों की जल राशि को देखें तो उससे कहीं अधिक जल राशि नर्मदा के साथ सोन, चंबल, ताप्ती आदि से प्रवाहित होती है।
जोरदार ताली बजाओ अंकित तिवारी जी के।
मध्य प्रदेश नदियों के मायके की तरह है।
हम सबका सौभाग्य है उन्नीस सौ छप्पन प्रदेश की स्थापना का पहला साल, और तब से लगाकर के आज तक लंबी यात्रा मध्य प्रदेश ने तय की है।
यह देश के लिए अजूबा और वरदान दोनों है। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा, प्रदेश में खनिजों की प्रचुरता है। प्रदेश में पचपन जिलों की सीमाओं का पुनर्निर्धारण होगा।
सब अलग अलग प्रकार से अगर इस पूरे राज्य की भूमिका, राज्य का अतीत, हमारी अपनी यहाँ की विशेषताएं एक एक करके हर एक पे लंबी बात की जा सकती है, लेकिन दीपावली का पावन प्रसंग भी है और साथ ही साथ हमारे राज्य की स्थापना दिवस भी है।
जिलों की सीमाओं के साथ ही संभागों की सीमा भी बदलेंगे। प्रदेश में अड़सठ वर्ष में पुनर्गठन संबंधी कार्य इस स्तर पर नहीं हुआ। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि मध्य प्रदेश सरकार विकास के मामले में कोई कसर नहीं छोड़ेगी।
हमने चार दिन का ये उत्सव मनाने का और पांच दिन का दीपोत्सव मनाने का निर्णय किया है।
मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि प्रदेश में वर्ष 2005 तक पांच मेडिकल कॉलेज ही थे, जिनकी संख्या वर्तमान में 20 हो गई है।
मैं आज के इस अवसर पर खास करके हमारे अपने इस राज्य में इसकी अतीत की गौरवशाली लंबी गाथा है,
प्रधानमंत्री श्री मोदी ने हाल ही में प्रदेश में तीन नए मेडिकल कॉलेज लोकार्पित किए हैं।
आने वाले दो वर्ष में मेडिकल कॉलेज की संख्या 28 हो जाएगी।
हमारे लिए सौभाग्य की बात है। हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अयोध्या से चल करके वनवास काल में सर्वाधिक समय अगर कहीं गुजारते हैं तो मध्य प्रदेश के चित्रकूट के धाम पे गुजारते हैं।
उन्होंने कहा कि पीपीपी मॉडल पर भी कार्य हो रहा है, जिससे प्रदेश में 40 मेडिकल कॉलेज होंगे। आने वाले समय में प्रत्येक जिले में मेडिकल कॉलेज होगा।
मध्य प्रदेश का अतीत कितना गौरवशाली है, ये हमारा सौभाग्य है।
मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने उपस्थित नागरिकों को मध्य प्रदेश की स्थापना दिवस और दीपोत्सव की बधाई दी और पार्श्व गायक श्री अंकित तिवारी मुंबई के निर्देशन में हो रहे गीत संगीत कार्यक्रम का आनंद लेने का आह्वान किया।
और भगवान श्री राम ने दो भाइयों के बीच दुनिया के कई सारे देश।
गायिका सुश्री सुहासिनी जोशी ने मध्य प्रदेश गान प्रस्तुत किया। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने पर्यटन विभाग द्वारा मध्य प्रदेश पर केंद्रित फिल्म का रिमोट से बटन दबाकर शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने गायक श्री अंकित तिवारी का शॉल और श्रीफल द्वारा सम्मान किया। प्रमुख सचिव श्री शिवशेखर शुक्ला ने नागरिकों का अभिनंदन करते हुए कार्यक्रम में उत्साह से भागीदारी के लिए उनका आभार व्यक्त किया। इस अवसर पर खेल एवं युवा कल्याण, सहकारिता मंत्री श्री विश्वास सारंग, पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री श्रीमती कृष्णा गौर, पशुपालन एवं डेयरी राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्री लखन पटेल, सांसद श्री वी डी शर्मा, सांसद श्री आलोक शर्मा, विधायक श्री भगवान दास सबनानी, विधायक श्री रामेश्वर शर्मा, विधायक श्री विष्णु खत्री, भोपाल की महापौर श्रीमती मालती राय, पूर्व मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी, श्री सुमित पचौरी, अपर मुख्य सचिव श्री एस एन मिश्रा सहित जनप्रतिनिधि और बड़ी संख्या में नागरिक उपस्थित थे। पार्श्व गायक अंकित तिवारी ने गीतों से किया आनंदित। स्थापना दिवस समारोह की इस विशेष शाम पर सुप्रसिद्ध पार्श्व गायक अंकित तिवारी ने मंच पर आते ही श्रोताओं का अभिवादन स्वीकार करते हुए दीपावली और मध्य प्रदेश स्थापना दिवस की शुभकामनाएं दी। अंकित ने सबसे पहले लगता है दिल तेरी शामत आई है गीत प्रस्तुत किया। इसके बाद लोकप्रिय गीत तू जो है तो मैं हूं और तुमसे ही की प्रस्तुति से सभागार में सुरीला संसार रच दिया। प्रस्तुति में आगे सनम तेरी कसम और जुगनी प्रस्तुत करते हुए श्रोताओं पर जादू सा कर दिया। इसके बाद तो अंकित और श्रोताओं के बीच सुरीला रिश्ता कायम हो गया और गीतों का सिलसिला चलता गया। बदतमीज साड़ा हक, खैरियत, तू ही हकीकत, बूंद बूंद तो फिर आओ, तू है कि नहीं जैसे लोकप्रिय गीतों से शाम को शानदार बना दिया। अगली प्रस्तुति सबसे लोकप्रिय गीत सुन रहा है न तू प्रस्तुत कर स्थापना दिवस की शाम में चार चांद लगा दिए। उन्होंने इसके बाद सयोनी, अंखियां उड़ीक, पठान प्रस्तुत करते हुए प्रस्तुति का समापन तेरी गलियां गीत प्रस्तुत कर किया।